राजनेताओं की दल बदली, इस पर आप क्या राय रखते हैं?
मैम, आप अभी अंदर आए हैं इसमें पार्क में, आपने देखा है कि पूरा का पूरा अंदर एंट्री का पैसेज जो है वो सारा टूटा हुआ है।
जी।
वो उसकी वजह क्या है कि वो कल तोड़ कर चले गए और उसके बाद में किसी ने उनकी सुध ही नहीं ली कि हाँ भाई वो क्या कर रहे हैं। और अल्टीमेटली वो सब कोई यहाँ पर इतने लोग आपको दिख रहे होंगे तकलीफ़ में हैं, अंदर घुसते हुए इधर उधर ठोकरे खाते हैं, लेकिन उसके बावजूद कोई प्रोटेस्ट नहीं है, कुछ नहीं है। और यही कुछ हमारे देश का भी हाल है इन टर्म्स ऑफ ये पॉलिटिशियंस जो कर रहे हैं, उनके लिए सब कुछ आसानी से अवेलेबल भी है, खुला भी है और वो जो चाहें कर भी सकते हैं। लेकिन एक common man on the road जो सड़क पर है उसकी कोई पूछ नहीं है। आजकल के माहौल में जब ये इलेक्शन आ जाते हैं तो उस समय वो अपना कटोरा लेकर घूमते हैं कि भाई हमको वोट दें, और हम लोग उनको उन्हीं की टर्म्स पर दे देते हैं।
तो जैसा कि आपने अभी बताया कि वो राजनेता इलेक्शन के टाइम पे कटोरा लेकर आ जाते हैं, तो अभी इलेक्शन का टाइम स्टार्ट हो चुका है, चौदह फरवरी को इलेक्शन होने वाले हैं, तो इससे पहले कोई आ गया आप पे राज, राजनेता कोई?
हाँ, आ जाएंगे अगर नहीं आए हैं तो कुछ दिन की बात है, अभी तो उनको अपने ही नहीं पता है कि कौन सी सीट पर खड़ा हो रहा है, कौन हो रहा है। तो जब हो जाएगा वो क्लियर तो फिर definitely they will be moving around, आएंगे सबको एक एक के पास में पहुंचेंगे।
तो दल बदल की बात जैसे मैंने आपसे करी कि दल बदल की राजनीति कहीं ना कहीं आम जनता और साथ ही साथ पार्टी का जो सियासी माहौल है वो गर्मा रही है, तो इस पर आप क्या राय रखेंगे?
दल बदल भी क्या है, ये अंदर खाने तो सब एक हैं। अगर आप ये पूछें कि हाँ भाई ये कांग्रेस वाला है या ये बीजेपी वाला है, इसमें कौन सा बेहतर है, तो आप खुद ही बता दें कि कौन सा बेहतर है, कौन नॉर्मल पब्लिक के लिए कौन कुछ करने के लिए तैयार है। हर कोई पहले अपने जेब भर रहे हैं वो, उसके बाद में फिर कहते हैं कि हाँ भाई ये जनता के लिए कुछ कर लो ताकि some sort of an eye wash can be created. Otherwise अगर हम लोग सजग हों और एक बार ही खुद आ जाएं सड़कों पर तो फिर ये लोग कम से कम आंसरेबल तो होंगे, कम से कम जो कह कर आते हैं पावर में तो डिलीवर तो करेंगे। वो हम लोग कुछ पूछते ही नहीं है कभी भी। तो दल बदल वाली जो बात आप पूछ रही हैं वो दल बदल यूँ है कि उनको जब पूरा सब कुछ करने का मौका है तो वो अपने मनमानी करते हैं और उसी हिसाब से कभी एक तरफ चले गए, कभी दूसरी तरफ चले गए।
तो आ,
कई लोग उनमें ज़्यादा स्मार्ट हैं तो वो देखते हैं कि कहाँ पर हमारा नया आ, आ, अवतार जो है वो ज़्यादा बेहतर काम करेगा, तो वो उसी हिसाब से उधर मूव कर जाते हैं।
मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आप किस विधानसभा से हैं? पहले तो मैं आपसे जानना।
हमारी विधानसभा है राजपुर रोड।
जी।
राजपुर।
तो राजपुर विधानसभा के अंतर्गत जो यहाँ के विधायक है खजानदास जी, तो वो आपके पास इलेक्शन से पहले किन वादों के साथ आए थे?
हाँ जी, मैं वही तो अपनी कमी तो बता रहा हूँ इतनी देर से कि ये हमारी कमी है कि हम उनसे सवाल ही नहीं पूछते हैं।
जी।
उन्होंने तो जो वादे किए वो अपना क्या कहते हैं उसको जो पत्र होता है आ, कि हम ये लेकर आए हैं और ये ये कुछ हम डिलीवर, घोषणा पत्र, तो हम ये ये कुछ डिलीवर करेंगे।
हम्म, घोषणा पत्र।
कभी हमने उसकी तरफ पढ़ के भी नहीं देखा है कि हाँ भाई वो क्या घोषणाएं हैं और उसमें से पिछली बारी की घोषणा पत्र में जो था वो कितना उन्होंने पूरा किया। तो ये जब सब हम लोग ये कुछ पूछते ही नहीं है तो उनको they have a free hand to do whatever they feel like. और वही जो दल बदल वाली बात आपने जहाँ से शुरू करी थी, पूछा था, तो वो एसेंशली यही है कि उनमें जो स्मार्टर लॉट है उसको जब लगता है कि मैंने कुछ किया तो है नहीं पिछले पाँच साल में और अब जो है इस बारी यहाँ से मौका मिलेगा नहीं, तो let me move into the other party, वो वहाँ चला जाता है, वहाँ उसको खुले उससे एक्सेप्ट किया जाता है विद ओपन आर्म्स, और उसके बाद में फिर वो अगले पाँच साल के लिए फिर डॉर्मेंट हो जाता है।
पर मैं आपसे एक और बात जानना चाहूँगी, कहीं ना कहीं आपने कहा कि जो घोषणा पत्र सरकार जारी करती है उसे हम खुद ज, जो पार्टी जारी करती है तो वो कहीं ना कहीं जनता उस चीज़ से जागरूक ही नहीं रहती।
सरकार नहीं, पार्टी जारी करती है। या हाँ।
तो अब जो घोषणा पत्र जारी कर रही है सरकारें और जो नेता, तो उस पर आप क्या राय रखते हैं कि आप उस घोषणा पत्र को पढ़ेंगे या नहीं, उस बेसिस पर आप वोट देंगे या नहीं?
देखिए, अगर मुझसे आप पर्सनली पूछ रही हैं तो येस डेफिनेटली इस बारी मैंने भी सोचा है कि कम से कम उसके ऊपर नज़र दौड़ाऊंगा। लेकिन मेरे जैसे कितने लोग हैं जो इस बात से आ, और क्या कहते, हाँ, वाकिफ़ हैं या इत्तेफाक रखते हैं इस बात से, और वो भी करने के लिए तैयार हैं। आप नॉर्मल कोर्स में अभी आप लोगों से बात करेंगी, पूछेंगी, तो वो आपको खुद समझ में आएगा कि नहीं, people are ignorant of all these things. कहने के लिए वो एक ने दूसरे से सुन लिया, दो तीसरे की बात कह दी, तो दैट डज नॉट हेल्प. जब तक कि हम अपने आप जागरूक नहीं होंगे और जो नेता जब अप्रोच करता है हमको वोट के लिए, उसको हम पूछते नहीं हैं इन डिटेल या उससे टाइम नहीं लेते हैं कि हाँ भाई तुम क्या करोगे और हमारे लिए क्या करोगे। अगर इंडिविजुअली हर कोई ये पूछने लग जाए कि हमारे लिए क्या करोगे, तो then things would definitely improve.
तो आपके हिसाब से अब जो घोषणा पत्र जारी कर चुकी हैं अब सभी पार्टियां, तो आपके हिसाब से सबसे बेस्ट घोषणा पत्र किसका और किस बेसिस पर आप इस बार कौन सी पार्टी को जिताने जिताएंगे?
हाँ, मेरे पास तो अभी नहीं, किसी का मैंने देखा नहीं है घोषणा पत्र, तो इस वजह से उसके ऊपर तो नहीं ज़्यादा कुछ कह पाऊँगा। लेकिन मेरा जो सोच है वो जिताने के लिए वही, अगर पुराने ढर्रे पर चलना है तो फिर तो मैं पर्सनली बीजेपी का ही ज़्यादा फेवर करता हूँ, मोर फॉर द रीज़न के कम से कम वहाँ स्टेबिलिटी है।
जो दूसरी पार्टी में स्टेबिलिटी नहीं है वो स्टेबिलिटी यहाँ पर है और मेरे ख्याल से वो देश हित के लिए भी बेहतर है।
जी, तो जैसा कि आपने हमें बताया कि देश हित के लिए बीजेपी के लिए वो वोट दे सकते हैं, तो और भी हम लोगों से बातचीत करते हैं लगातार और जानने की कोशिश करते हैं कि दल बदल की राजनीति इस वक्त क्या कमाल दिखा रही है जनता में और पार्टियों में। तो चलिए चलो लोगों से बातचीत करने हम पहुंच चुके हैं राजधानी में। तो अब और लोगों से जो हमने बात करनी थी तो मैं आपसे भी जानना चाहूँगी उसी बीच कि दल बदल की राजनीति से पहले आप क्या समझते हैं?
ये दल बदल की राजनीति है जो ना, ये नेता सही नहीं कर रहे। ये दल बदल के मतलब कोई बीजेपी में जा रहा है, कोई कांग्रेस में जा रहा है, तो ये गलत गलत हो रहा है जो हो रहा है।
तो आपको क्या लगता है कि इलेक्शंस आते हुए, जैसे ही इलेक्शन आते हैं, इलेक्शन की डेट करीब आ जाती है, तब ये राजनेताओं का एक पार्टी से दूसरा पार्टी में जाना, इसके पीछे आपको क्या लगता है कि क्या मेन मकसद हो सकता है?
मेन मकसद यही है कि ये आपस में एक दूसरे को बहकाते हैं कि तुम इधर आ जाओ तो हम ये कर देंगे, तुम इधर आ जाओ हम ये कर देंगे, इसी वजह से जाते हैं।
और इन सबसे परे अगर आपसे मैं एक ये सवाल पूछूं कि आप उत्तराखंड में इस वक्त मौजूद है, राजधानी में मौजूद हैं, तो इस वक्त आपको क्या लगता है कि यहाँ पर कितना विकास हुआ है?
यहाँ पे कोई खास ज़्यादा विकास नहीं हुआ है। पहले तो कुछ मुख्यमंत्री आए, उन्होंने कुछ किया ही नहीं।
हम्म।
अब ये जो आए ये थोड़ा करवा रहे हैं बस।
तो आपको क्या लगता है कि इस बार किसको आप जिता जिताएंगे?
इस बार तो मेरा ख्याल है जहाँ तक बीजेपी आएगी।
और आप किसे वोट देंगे?
बीजेपी को देंगे हम।
बीजेपी क्यों?
ये कांग्रेस दल बदल देते हैं ना इधर उधर, तो बीजेपी ठीक है वैसे।
पर कहीं ना कहीं हरक सिंह रावत की बात की जाए तो वो बीजेपी से ही कांग्रेस में जा रहे हैं और अब कांग्रेस में उन्हें जगह नहीं मिल रही, तो शायद वो कहीं ना कहीं फिर बीजेपी में आएंगे। तो किस मुंह से आएंगे? आपको क्या लगता है कि बीजेपी में भी तो राजनेता उलट पुलट कर रहे हैं?
ये कांग्रेस में उन्हें सोनिया गांधी मना कर रही है, ऐसे सुना है, तो इसलिए वो फिर वापसी बीजेपी में होगी उनकी।
तो आपके हिसाब से आप क्या सोच रखते हैं कि हरक सिंह रावत फिर बीजेपी में आएंगे तो किस मुंह से आएंगे?
हरक सिंह रावत बीजेपी में आएंगे तो सोच विचार के ही आएंगे। इंसल्ट तो हो ही गई है उनकी जो होनी थी, बस और क्या बोलूँ मैं।
तो जैसा कि इन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं अगर हरक सिंह रावत भी वापस बीजेपी में वापसी करते हैं या फिर जो भी राजनेता अदला बदली करते हैं तो उनकी इंसल्ट तो अच्छी खासी होती है, पर लगातार जो राजनेताओं का दल बदल होना कहीं ना कहीं पार्टी के लिए हानिकारक हानिकारक हो सकता है और कहीं ना कहीं लोगों के लिए भी उनकी काफ़ी ज़्यादा सोच क्लियर कर रहा है। तो इसके अलावा हम और लोगों से भी जान लेते हैं कि वो इस पर क्या सोच रखते हैं कि राजनेता दल बदल करना सही है या गलत है और पार्टी को उन्हें टिकट देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। चलिए चलते हैं।
पिछले बार कांग्रेस के वो थे, वो दे जम्प्ड इनटू बीजेपी।
जी।
अब वो सब के सब जो है फिर से भाग रहे हैं बीजेपी को छोड़ के। तो ये तो उनका अब मॉरल रहा ही नहीं ना। The leaders have no moral at all.
तो आप कहीं ना कहीं ये इस बात से समझ रहे होंगे साफ तौर पर आप हरक सिंह रावत की बात कर रहे हैं कहीं ना कहीं।
नहीं, ऑल ऑल वो उमेश काऊ हो गए, हरक सिंह हो गए, और कहना चाहिए भतेरे हैं। There are so many in the queue.
तो आपको क्या लगता है कि इस बार जो दल बदल की राजनीति है, बीजेपी से कांग्रेस, कांग्रेस से बीजेपी,
देखो, मैं तो केवल एक लाइन में सारे पॉलिटिशियन को वो बना सकता हूँ, चोर चोर मुसेरे भाई।
तो इस चोर
आइदर दे आर कांग्रेस और BJP, everybody want to earn on the कहना चाहिए कॉस्ट ऑफ जनरल पीपल।
तो ji तो चोर चोर मौसेरे भाई, तो इनके कहीं आप एग्जाम्पल दे सकते हैं मुझे, कौन है इनमें से?
देखिए सारे ही बीजेपी के वो देख लीजिए, दो साल पहले जो साइकिल पे चल रहे थे आज उन पे पच्चीस लाख की कार है, कहाँ से आ गई? यू जस्ट आस्क वेयर. एक सिंसियर आदमी आ, एक दो साल में स्कूटी नहीं ले पाता, ये पच्चीस पच्चीस पचास पचास लाख की कार ले लेते हैं।
जी।
तो where that come money come from?
आपको क्या लगता है इनके पास ये इतना पैसा आता कैसे है?
आता कैसे है? गवर्नमेंट की जितनी भी योजनाएं हैं अधीन की,
जी।
सड़क बन रही है उसमें तारकोल मत डालो, कोई वो कंस्ट्रक्शन है सीमेंट मत डालो, अपने यारों को अपने सारे उन्हें दे दो। Isn't it so?
पर आपको क्या लगता है कि इस दल बदल की राजनीति के बीच कौन सी सरकार इस बार सत्ता में बाजी मार जाएगी?
देखो सत्ता में तो जब तक मोदी जी हैं no one can defeat him, BJP will stand there.
पर मोदी, मोदी जी का आप बड़ा नाम ले रहे हैं, तो मोदी जी क्यों?
He is the only person, he as well as uh, you may say uh, Amit Shah, those are the still uh, they are very uh, you may say ईमानदार, ऑनेस्ट पीपल.
जी। तो आप मतलब इस बीजेपी का चेहरा में मोदी जी को देखकर अब वोट देंगे?
Yes, मैं तो हमेशा चाहता हूं कि Modi ji should be president.
जी।
जब वो प्रेसिडेंट बन जाएं और सेक्रेटरीट नीचे हो, तब ये देश अपने आप ही डेवलप्ड हो जाएगा।
प्राइम मिनिस्टर। जी, धन्यवाद आपका कि इनका साफ तौर पर मानना है कि अगर मोदी जी पूरी बीजेपी की कमान संभालेंगे, देश की कमान संभालेंगे, तो कहीं ना कहीं देश का विकास हो सकता है। इसके अलावा जी।
जैसे कि वेंकैया, उन्होंने कहा था, हमारे जो पहले प्रेसिडेंट थे, व्हाट्स हिज नेम, कि India should have president type of government, not the parliament type of government. Parliament में हर एक खा रहा है, प्रेसिडेंट में कम से कम पाँच साल के लिए वो तो है, इंटैक्ट है।
जी।
तो मैं तो यही कहूँगा कि Modi ji should come as a president of India and he like the American government.
तो आपको क्या लगता है कि अगर मोदी जी के जो नेतृत्व में काम चल रहा है, विकास कार्य चल रहे हैं देश के अलग अलग कोनों में, तो उत्तराखंड में आपको क्या लगता है मोदी जी के नेतृत्व में सबसे बढ़िया काम जो यहाँ पर हुआ है उत्तराखंड में?
देखिए क्या है कि मोदी जी की जो सेंटर स्कीम्स हैं उनमें तो है, लेकिन जो लोकल हैं यहाँ कौन पूछ रहा है।
तो मैं अब आपसे जानना चाहूँगी कि दल बदल की राजनीति से आप क्या समझते हैं?
ये ऐसा है, सरकार कोई सी भी आवे, हमें सरकार से दिक्कत नहीं, इनका काम से दिक्कत है। ये चक्कर क्या है, लोग बाग वोट से मतलब इलेक्शन होने से पहले चक्कर काटे जाते हैं। अरे भाई हमारा वोट, हमें वोट दो, हम तुम्हारा काम करेंगे, हर मतलब महंगाई कम कर देंगे। तो आप देख लो हर सामान महंगा है, लेके पेट्रोल से लेके तेल, गैस सिलेंडर, आटा, हर चीज़ महंगी है। तो गरीब आदमी पैसे कैसे जोड़ेगा, है ही नहीं है। तो कहना मतलब है सरकार कोई सी भी हो, ये महंगाई कम हो।
जी, तो आपने महंगाई का एक मुद्दा रखा है कि जो चुनावी मुद्दा बन सकता है, तो महंगाई को कम करने के लिए आपको क्या लगता है कौन सी सरकार सत्ता में आनी चाहिए?
सरकार तो देखो जब तक जब से बीजेपी आई है, जब से मेरी याद में मैं महंगाई देखता आ रहा हूँ।
हम्म।
और पहले कांग्रेस थी तो तेल हर चीज़ इतनी महंगी नहीं थी, हर सामान महंगा होता है यार हर चीज़ पे।
महंगाई की बात तो आम आदमी पार्टी भी कर रही है, तो उनके क्या चांसेस हैं आपके?
तो हो सकती है वो भी आ, आ सकती है, जो मतलब काम सही करेगी वही पार्टी आएगी।
तो आपको क्या लगता है कौन सी पार्टी आएगी सत्ता?
आपको तो ऐसा लग रहा है मुझे यहाँ तो केजरीवाल आगा या कांग्रेस आ सकती है यहाँ।
अच्छा, तो आपके हिसाब से कांग्रेस या आम आदमी पार्टी।
हाँ तो मतलब
तो अब मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आप यहाँ पर कब, कितने टाइम से हैं देहरादून में, उत्तराखंड में?
मैं तो होगा लगभग यहाँ से बारह तेरह साल।
तो बारह तेरह सालों में बीजेपी का कार्यकाल रहा और तो
वैसे देखो रोड जो है ना, जब से बीजेपी में रोड तो बढ़िया बन गई।
तो आप मुझे कोई ऐसे पांच विकास कार्य मुद्दे दिखा दो जो बीजेपी की सरकार में और जो भी बारह तेरह साल में आपने देखे हो, जो प्रोग्रेस हुए हो सर बीजेपी की सरकार में।
नहीं, बीजेपी की सरकार में जो है ना, सिर्फ एक बिजली टाइम पे आई अपने, हर रोड भी सही बन गई है, बाकी और कोई काम नहीं हुए।
हम्म।
रोड और बिजली, स्टैंप आ रही है हर जगह।
जी, और कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो अभी भी बीजेपी सरकार पूरे नहीं कर पाई और आप जो अब आने वाले चुनाव के बाद उम्मीद लगाए बैठे हैं कि वो विकास कार्य मुद्दे होने चाहिए?
अब रोड अभी बता रहे हैं बिजली मतलब देखो मजदूर आदमी क्या चाहता है, महंगाई कम हो, है या नहीं है, और अपना पैसे जोड़े उसको दो पैसे। अब क्या महंगाई हो रही है, आदमी पैसे जोड़ नहीं पा रही है। अब मैं खुद मजदूर आदमी हूँ, पाँच सौ रुपये रोज कमाता हूँ, अब क्या मैं खरीदूँ, क्या जोड़ूँ, क्या खाऊँ, बताओ। बचा लो कोई पाँच सौ रुपये वाला आदमी कुछ पैसे है या नहीं है?
हम्म।
सोचो उस बात से खुद।
तो आपको, आप किसको वोट देने जाएंगे अब इस बार? चौदह फरवरी को इलेक्शन है, तो आप अब किसको पार्टी को जिताने के लिए वोट डालेंगे?
अभी तो बहुत टाइम है, उस टाइम सोचेगा हाथ हाथ, अभी तय नहीं करा,
फिर भी आपने थोड़ी बहुत तो सोच बनाई होगी कि कौन सी पार्टी सबसे बेस्ट रही होगी।
अभी तय नहीं करा मैडम, जो बात है मौके पे देखेंगे। हमारे साथ वाले यार दोस्त है, जैसे कि
तो आप मतलब वो चल लेंगे चाल में, भेड़ चाल में आप चलने की बात कर रहे हैं।
नहीं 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 बात नहीं समझ आया, जैसे हमारा दोस्त है, ऐसा आदमी राय मशवरे से काम करेगा ना तो सारे काम अच्छे होते हैं।
अच्छा
आप भी जानती हो उस तरह, आपने हमारी राय ली तो हमने बता दिया ऐसा आदमी राय मशवरे से काम करेगा तो सारे काम ठीक रहेगा उसके।
जी, तो धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जैसा कि हमने लगातार लोगों से बातचीत की और लोगों से जानने की कोशिश की कि दल बदल की राजनीति वाकई में धरातल पर आम जनता के लिए क्या खेल खेल रही है और क्या ये राजनेताओं का उलट पुलट होना, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जाना क्या कमाल दिखा रहा है और क्या ये अब आने वाले चुनाव में बदलाव ला सकता है। इसी के साथ हम लोगों से बातचीत लगातार करके आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि चौदह फरवरी जो चुनाव की डेट है उत्तराखंड में, वो कहीं ना कहीं अब की बार बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होने वाली है और दिलचस्प होने वाली है और देखना ये होगा कि कौन सी पार्टी इस बार कमाल दिखाती है। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही, बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।